Hey guys, welcome to Physics in Playground. अभी आप लोगों का Neet 2021 के लिए फिजिक्स का सीरीज चलेगा। मैंने पहले भी बोला था कि आपका टेस्ट वगैरह लूँगा, बट उतना टाइम नहीं हो पाया कि उतने सारे क्वेश्चंस एक साथ मैं बनाऊं और आप लोगों का ए I T S type का एग्जाम ले लूँ, वो नहीं हो पाया। सो फिर सोचा कि हर एक चैप्टर वाइज फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस निकाल करके आपको प्रोवाइड करा दूं। उससे क्या होगा, अगर इतना कर लेते हो तो नीट में मुझे नहीं लगता कि ये चैप्टर से, जैसे अभी रे OPTICS का है और वेब OPTICS, आप लोगों को ये सारा कुछ मिलेगा, इसे देख लेना। S H M waves, K T G, thermo, heat, calorie, mechanics. Class twelve में मॉडर्न फिजिक्स, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, OPTICS और मैग्नेटिक्स। और ये जो क्वेश्चन है वो कर लेते हो, मेरा ऐसा मानना है कि दुनिया के कोई भी क्वेश्चन वो लोग पूछते सॉल्व करके आओगे आप लोग, पक्का कंफर्म रखना। क्योंकि नीट का जो लेवल है ना, एक उनका सर्कल है और उसी सर्कल के अंदर वो लोग रहते हैं, समझे, समझ रहे हो ना इस चीज को। एक सर्कल के अंदर जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना, उन्हीं को बार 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 डिराइव करके चेंज करके उसी चीज को पूछा जाता है। और वही है यहाँ पे सारा कुछ, ज्यादा नहीं, पंद्रह क्वेश्चन निकले, सही तरीका से निकाला मैंने तो फिफ्टीन क्वेश्चन सिर्फ निकले, जिसमें कि थर्टीन लिखा हूँ, दो क्वेश्चन और है वो भी लिख करके आपको दे दूंगा, समझे। और इसमें क्या है, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस नहीं है, उसके आंसर्स है और कॉन्सेप्ट है। इस क्वेश्चन को करने के बाद उसके कॉन्सेप्ट्स भी पढ़ने हैं कि क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हम लोग और सीख सकते हैं। प्लेन मिरर, प्लेन मिरर से टोटल नंबर ऑफ इमेजेस पूछ सकता है और एंगल्स बिटवीन इमेजेस पूछ सकते हैं। दो हज़ार सत्रह नीट में पूछा गया था, एंगल बता दो। वेलोसिटी ऑफ प्लेन मिरर पूछा जा सकता है, समझ रहे हो ना। इमेज भी मूव कर रहा है और मिरर को भी मूव करा दिया, तो वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, सॉरी ऑब्जेक्ट ही मूव करेगा, वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या हो सकता है, वेलोसिटी ऑफ मिरर क्या हो सकता है। एक क्वेश्चन आप लोगों का मिरर फॉर्मूला साइन कन्वेंशन पे Neet 2016 phase one match of the following करके पूछा गया था। वहां पे क्या दे दिया गया था, कन्वेक्स, कनकेव, रियल, वर्चुअल, और बगल में क्या था, चार ऑप्शन तो ये थे ए बी सी डी, और मैच ऑफ द फॉलोइंग में इस साइड में था मैग्निफिकेशन दे रखे थे, किसी का मैग्निफिकेशन नेगेटिव था, किसी का मैग्निफिकेशन पॉजिटिव था। अगर जिनको साइन कन्वेंशन आता है किसका नेगेटिव होता है मैग्निफिकेशन, किसका पॉजिटिव होता है, इजीली सॉल्व कर लेता वो लड्डू क्वेश्चन होता है, समझे। तो इसमें आपको मिरर फॉर्मूला और साइन कन्वेंशन आना चाहिए। फिर एक ये दिया, ये कौन सा क्वेश्चन है, ये आईआईटी का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, कम से कम चार बार पूछा जा चुका है। अभी रिसेंट दो हज़ार सोलह या सत्रह में पूछा गया था जेई एडवांस में ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, और रिपीटेड है, ऐसा नहीं है कि वो पहली बार था, बहुत बार पूछा गया। तो इसे थोड़ा इंपॉर्टेंट तरीका से सॉल्व करना, में भी ये नीट में पूछ ले, लड्डू है, ऐसा मत समझना आईआईटी का तो टफ होगा।
फिर आता है ये एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें आप लोगों को क्या क्या पढ़ना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, स्नेल्स लॉ क्या होता है, इस सारा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। रियल एंड एपरेंट डेप्थ पूछ सकता है, मीडियम में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछ सकता है, आप लोगों का उसे कलर से डेविएट करके क्वेश्चन बना सकता है। तो कलर का यहाँ पे वेवलेंथ अगर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, अगर रेड का वेवलेंथ ज्यादा है वॉयलेट से तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड कलर का ज्यादा होगा वॉयलेट से। 2015 नीट 2015 जेईई मेंस का कॉपी पेस्ट था, ऐसे प्रिज्म रहेगा, प्रिज्म में एक दो तीन दिया हुआ था, एक ब्लू था, ग्रीन था और एक रेड था। बोलता है कौन सा कलर इसे पास कर जाएगा, समझे, तो रेड पास कर जाता है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी दे रखा था, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा रेड का दिया होता, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा दिया होगा वो इजीली पास करेगा, उसी का कॉन्सेप्ट है ये सारा कुछ। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में भी आप लोग देखोगे, समझे। देखो colour lambda is inversely proportional to one by mu और directly proportional to sine C, critical angle ज्यादा लैम्डा ज्यादा होगा, साइन सी मतलब क्रिटिकल। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का mu equal to refractive index पूछे तो वन बाई सी। सारा कॉन्सेप्ट है, सारा आप लोग देख लेना। और एक बात याद रखना, angle of incidence is always greater than angle of critical angle, तभी ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन माना जाएगा। फिर आगे आते हैं तो ये देखो, ये यही मैंने बताया था, पैरोप्रिज्म करके पूछा जा सकता है। फिर से बहुत सारा कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, पानी में मछली है, मछली का आंख कितने दूरी पे दिखेगा, ऐसे सारे क्वेश्चन होते हैं। नीट 2016, 15 और 2019 में पूछा गया है ये क्वेश्चन, इक्वी कन्वेक्स, इस तरह के क्वेश्चन। इसके लिए आपको पीआईपी का नोट्स एक बार पढ़ लो, लेंसेज पीआईपी के नोट्स में लेंसेज एक बार देख लो, कुछ भी पूछ ले नहीं छूटेगा। पीआईपी का नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, एक बार उसे देखना मस्ट है, तो एक बार उसे देख लेना। फिर बहुत सारे क्वेश्चन है ये सारा। फिर एक आई रिलेटेड क्वेश्चन होता है, मायोपिया कनकेव लगता है और हाइपरमेट्रोपिया में कन्वेक्स लगता है। फिर वही सारा कुछ है आपके पास। फिर एक और क्वेश्चन आता है यहाँ पे, टेन के बाद आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो इसमें मैंने बहुत सारा कॉन्सेप्ट लिख दिया, अभी इसके बाहर कुछ नहीं है, एक बार नोट्स जरूर पढ़ लेना, समझे। पर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना उसमें यही काम आएगा, नोट्स इसलिए पढ़ लेना, पूरा क्लियर हो जाएगा आपका, पूरा बेसिक्स के साथ हाई लेवल पे क्लियर हो जाएगा। बाकी यही सब कोहेरेंस किसे बोलते हैं, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट में कंस्ट्रक्टिव 2016 नीट 2016 फेज टू में पूछा गया है, I max by I minimum का वैल्यू बता दो क्या होगा, समझे, वही सारा कुछ है यहाँ पे। पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, फेज डिफरेंस का फॉर्मूला क्या चाहिए होता है, रिजल्टेंट इंटेंसिटी किसे बोलते हैं। ये हो गया। फिर यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, जहाँ पे पीआईपी लिखा वहाँ पे पीआईपी के नोट्स पढ़ लेना, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सारा कुछ। ये क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में याद रखना, जेई में इंटेंसिटी रिलेटेड प्रॉब्लम ज्यादा पूछे गए हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से, और नीट में फ्रिंज विड्थ को लेकर के ज्यादा पूछा गया है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से, समझे। जेईई मेंस में अगर कुछ भी पूछेगा ना इससे तो इंटेंसिटी के बारे जेईई मेंस में कुछ भी पूछेगा ना यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से तो इंटेंसिटी का क्वेश्चन पूछेगा, और नीट में पूछेगा तो वो आपसे फ्रिंज विड्थ पूछेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी में प्रीवियस ईयर का जेई और नीट कर लो और पीआईपी के नोट्स देख लो, हो जाएगा। फोर्टीन फिफ्टीन भी लिख दूंगा, ये आपको सारा कुछ मिल जाएगा। जब तक ये अपलोड होगा तब तक ये सारा कुछ बन जाएगा। दो क्वेश्चन और है। So thanks and best of luck for your exam. आपको टोटल इतना मिल जाएगा, पूरा का पूरा जो फिजिक्स है कवर हो जाएगा।